मुझार्ट आप आप लोग और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने कोई भी शामी स्मार्ट फोन पे कैसे आप इस तरीके का चार्जिंग एनिमेशन को एक्टिवेट कर सकते हों बिना आपने कोई भी फोन को रूट किये बिना कोई भी कस्टम राम को इंस्ट इस वीडियो को लास तक जरूर देखना है तो इसके लिए एक लाइक तो प्लीज आप कर सकते हों मैं आपके लिए इतना कर रहा हूं आप एक लाइक तो करी सकते हों सो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं ये चो अप्लिकेशन है ये तो प्ले स्टोर पे अवेलेविल है क्योंकि आपको प्ले स्टोर पे अवेलेविल है और इसको आपको डाउंलोड करने के लिए आपको 50 रूपीस पे करना पड़ेगा तो simply अगर आप मैं डिस्किप्शन पीस का फ्री डाउनलोड लिंग गूगल ड्राइफ का लिंग मैं प्रोवाइट कर दूँगा जहां से आप इस अप्लिकेशन को फ्री में बिल्कुल मुफ्त में कोई भी बिना पैसे को खर्च किये एस अप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो कापी अरह मैं से डाउनलोड हो जाएगा तो गस डाउनलोड कर जाने के बाद आप simply इसे install कर लेना इसडाल करने के बाद जो आपको permission मांगेगा simply आपको उस permission को grant कर देना है grant कर देने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरीगी के interface शो हो जाएगा simply आप यहाँ पर देख सकता आपको यहाँ पर दो option ने से मिल जाएगा एक हे on एक हे हो आप तो आप यहाँ पर से on को select कर देना select करने के बाद यहाँ पर charging animation AC charging तो AC charging क्या होता है मैं simply आपको समझा देता हूँ आपका जो charger होता है mobile का जो original charger होता है उसे कहता है AC charging और यहाँ पर मिल जाता है दूसरे नमर पर USB charging तो USB charging क्या होता है आप माल लीजी आप अपने phone को laptop से charge कर रहे है तो इसको बोलता है USB charging यहाँ पर दोनों चीजें के लिए यहाँ आपको यहाँ पर communication मिल जाएगा सो simply मैं जाता हूँ AC charging पे तो यहाँ पर देख सकते हो काफी सारा लौट साब आपको animation देखने को मिल जाएगा जो आपके training animation आपको यहाँ पर है तो यहाँ पर देख सकते हो आपको काफी अच्छा चार्जिंग अनिमेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो simply आप किसी को भी एड़ करके डाउनलोड कर सकते हो So simply मुझे इसको लगाना है So simply मैं इसको सिलेट करूँगा एंदर देख सकते हैं नीचे में काफी अच्छा एक charging animation आपको शो हो जाएगा आप यहाँ पर किसी भी charging animation को set कर सकते हो और यहाँ पर मिल जाते हैं animation size तो यहाँ पर animation size वगर को सब कुछ यहाँ पर control कर सकते हो नीचे में जो animation है आप उसे कितना size देना चाते हो छोटा करना चा चाते हो transparency को कितना रखना चाता हो उसको बोलता है transparency आप इसे भी set कर सकते हो और यहाँ पर मिल जाता है शो battery level तो यहाँ पर battery level को आप दिखाना चाते हो तो यहाँ पर battery level को भी show कर सकते हो इस application को यूज करके काफी अरम से आप अपने कोई भी शाओ में स्मार्टफोन भी charging animation को enable कर सकते हो यह application कैसा लगा मुझे comment में प्लीज मुझे जरूर बता देना मैं आपका comment का wait करूंगा और अगर आपको यह application का वीडियो पसंद आए तो प्लीज एक लाइक तो बनता है ब बहूँ